Hi everyone and welcome on my YouTube channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे मधुमालती प्लांट के बारे में। इसे झुमका बेल के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें गुच्छों में फ्लावर आते हैं बिल्कुल झुमके की तरह। और इसके फूलों की एक खासियत होती है कि इसके फूल तीन कलर के होते हैं, वाइट और लाइट पिंक और उसके साथ साथ रेड या फिर जो है हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा डार्क पिंक कलर ये इसके फूल ले लेते हैं। अभी हमारा प्लांट छोटा है, इसमें फ्लोरिंग स्टार्ट नहीं हुई है। आज मैंने इस प्लांट की रिपोर्टिंग की है और मैं इसको जो है नर्सरी से ख़रीद के लाई थी। वीडियो में मैं आपको इस प्लांट का प्राइस बताऊंगी, इसकी रिपोर्टिंग कैसे करते हैं, सॉइल मिक्स क्या होना चाहिए और क्या क्या इसकी जो है केयर से रिलेटेड टिप्स आपको ध्यान रखने चाहिए, वो सब मैं आपको बताऊंगी। सो अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like करना और मेरे चैनल को ज़रूर subscribe करना। So let's get started. इस प्लांट को लगाने के लिए मैंने ये 12 इंच का गमला सेलेक्ट किया है। तो इसका डायमीटर है वो 12 इंचज़ है और इसकी गहराई आप देख सकते हैं। ये सीमेंट का बना हुआ पॉट है, मेरे पास पुराना गमला था ये और इसी में मैं इस प्लांट को लगा रही हूँ। तो इतनी इसकी गहराई है और ये जो प्लांट है 12 इंचज़ इसकी मतलब गहराई भी करीब 12 इंचज़ के करीब ही है और इसकी जो डायमीटर है इस प्लांट का, सॉरी इस गमले का, वो भी 12 इंचज़ है। तो कम से कम आप इस प्लांट को जब भी इनिशियली लगाएं तो कम से कम आप 10 इंच का पोट ज़रूर लीजिए। अगर आपको 12 इंच 14 इंच का मिल जाता है तो वो और भी ज़्यादा बेस्ट है, क्योंकि इस प्लांट की जड़ें जो है गहरी जाती हैं, पूरा लंबी बेल बनती है इसकी और एक तरीके से आप इसे पेड़ की तरह भी रख सकते हैं। तो काफ़ी लंबे समय तक चलने वाला ये प्लांट है। सो कभी भी आप इसको छोटे पोट में ना लगाएं क्योंकि इससे फिर बार बार आपको रिपोर्टिंग की दिक्कत आती है। तो आप इसे 12 इंच के गमले में कम से कम ज़रूर लगाएं, 12 नहीं तो 10 इंच के गमले में आप इस पौधे को ज़रूर लगाएं, इससे कम डायमीटर का गमला आप ना लें। इसके लिए आप कोई भी सीमेंट का पोट ले सकते हैं, मिट्टी का अगर आपको पोट मिल जाता है तो आप वो भी ले सकते हैं। सिरामिक पोट और प्लास्टिक पोट से आपको बचना चाहिए क्योंकि जो सिरामिक पोट है उसमें नमी ज़्यादा देर तक बनी रहती है और इतना गहरा सिरामिक पोट लेना मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ठीक नहीं है। बाकी आप देख सकते हैं। और प्लास्टिक का पोट जो है लंबे समय तक धूप में रखने से ख़राब हो जाता है और ये एक लंबे समय तक चलने वाला प्लांट है और एक आउटडोर प्लांट है, तो धूप में रखा हुआ प्लास्टिक वैसे भी ख़राब हो जाता है। तो इसके लिए जो बेस्ट है वो है सीमेंट और मिट्टी का गमला। सो आप यही सिलेक्ट कीजिए।
इस प्लांट का सोइल मिक्स मैंने कुछ इस तरीके से तैयार किया है। इसमें मैंने गोबर की खाद ली है जो मैं अपने हर प्लांट को देती हूँ। ये 3 से 4 पुरानी जो कुर्डी का खाद होता है वो मैं इस्तेमाल करती हूँ, जो कि प्लांट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। इससे प्लांट की ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। इसके अलावा मैंने इसमें बजरी ऐड की है और हल्के हल्के मैंने इसमें कंक्रीट भी ऐड किए हैं। इसके अलावा मैंने इसमें garden सॉइल को मिक्स किया है। कोकोपीट वगैरह लेने की इस प्लांट को ज़रूरत नहीं होती है। अगर आपके पास है कोकोपीट तो आप थोड़ा बहुत मिला सकते हैं, अदरवाइज़ इतना ज़रूरी नहीं है। आप इसमें garden सॉइल और उसके साथ गोबर की खाद, अगर ये दो चीज़ें हैं आपके पास, या फिर थोड़ी सी बजरी, आप उसमें भी इस प्लांट को लगाते हैं तो वो इसके लिए अच्छा होता है। मिट्टी आपको इस तरीके की लेनी है कि मिट्टी का जब आप ऐसे दबाएँ हाथ में तब मिट्टी का लड्डू बनना चाहिए। तो इस तरीके की मिट्टी जो होती है वो बेस्ट होती है आपके प्लांट के लिए। और इसे नमी थोड़ी पसंद होती है, तो इस तरीके का आप सोइल मिक्स तैयार कीजिए कि लंबे समय तक, मतलब थोड़े टाइम तक इसमें नमी बनी रहे, क्योंकि एक आउटडोर प्लांट है और जब हम प्लांट को गमले में लगाते हैं तो जड़ों को बिल्कुल सूखा रखना ठीक नहीं होता है। थोड़ी सी नमी बनाकर रखनी होती है धूप में गमले में लगे हुए प्लांट्स के लिए, ताकि हमारा प्लांट है वो मरे नहीं और अच्छे से सर्वाइव कर सके। मैंने इस गमले को आधे तक मिट्टी से भर लिया है प्लांट को लगाने के लिए, और बाद में फिर मैं अपने प्लांट को रख कर देख रही हूँ, क्योंकि ऊपर मुझे कम से कम 2 इंच तक इसको जो है खाली छोड़ना है, ताकि जब भी मैं इसमें वाटरिंग करूँ तो अच्छे से मैं अपने प्लांट में पानी दे सकूँ। ये जो प्लांट है ये सनलाइट को पसंद करता है, अच्छे टेम्परेचर में बढ़ने वाला ये प्लांट है। और ये जो पौधा है इसको फिर उसी के अकॉर्डिंग पानी की भी समय समय पर ज़रूरत होती है, यानी कि अगर बहुत ज़्यादा टेम्परेचर है तो प्लांट को डेली वाटर चाहिए होता है। तो उसके हिसाब से ये होता है कि हाँ, अगर हम इसमें पानी इस तरीके से देते हैं 1 या 2 ग्लास, इसमें हम स्पेस ही नहीं छोड़ते, तो उससे क्या होता है कि स्पेस ना छोड़ने की वजह से जब हम इसमें ज़्यादा पानी देते हैं तो वो पानी बाहर निकलता है, या फिर अगर हम उसमें कम पानी देते हैं तो प्लांट की जड़ों तक नीचे पानी पहुंच ही नहीं पाता है। आप इस गमले की डेप्थ देख सकते हैं, तो ऐसा नहीं है कि जब भी आप पानी दें तो वो यहाँ तक आए या फिर वो यहाँ तक आए। पानी को अच्छे से जड़ों में पहुँचने देना चाहिए, क्योंकि पौधे की जड़ें हैं वो नीचे तक फैलती हैं। सो उस हिसाब से आपको जो है प्लांट को लगाना चाहिए। तो कम से कम आपको 2 इंच का या 2.5 इंच का, यानी आप 2 टिप का स्पेस ज़रूर छोड़िए और तब आप अपने प्लांट को लगाइए। सो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ तक ये पौधा अगर मैं लगाती हूँ तो इस लाइन तक ये आता है, और इस तरीके से इस प्लांट को यहाँ पे लगाना सही रहता है। कम से कम मैं इसको यहाँ तक भर सकती हूँ। जब भी मैं इसमें वाटरिंग करूँ तो उससे जो है प्लांट धीरे धीरे जड़ों में अच्छे से, प्लांट की जड़ों में पानी अच्छे से चला जाएगा और हमारा प्लांट लंबे समय तक हेल्दी बना रहेगा और इसमें अच्छे से फ्लोरिंग भी होगी।
इस प्लांट को लगाने के लिए अब सबसे पहले हमें इस प्लास्टिक बैग को कट कर लेना है। इसके अलावा आप इसमें रूट्स देख रहे हैं नीचे तक फैली हुई हैं, तो इन रूट्स को भी हम थोड़ा थोड़ा कट कर सकते हैं। अगर आपकी ज़्यादा छोटी रूट्स फैली हुई हैं प्लांट की तो आप उनको कट ना करें। अगर बहुत ज़्यादा बड़ी जड़ें आई हुई हैं तो आप उन्हें ज़रूर कट कर दीजिए। सो इस तरीके से हमें इसको कट कर लेना है। सोइल इस प्लांट की टाइट है और टाइट होने की वजह से इसको जो है फैलने का डर नहीं है। तो इस तरीके से देखिए इसमें पत्तियां वगैरह और ये सब चीज़ें भरी हुई है। जड़ें आप इस पौधे की देख सकते हैं किस तरीके से फैली हुई हैं। एक चीज़ आप और देख सकते हैं कि ये वाला जो प्लांट है इसमें ये छोटा सा जो है एक कैप टाइप होता है, एक छोटा सा कप होता है, इसके लिए कटिंग्स वगैरह लगाई जाती हैं। तो ये प्लांट कटिंग से तैयार किया हुआ है, जालीदारी कप होता है, तो इसे भी हमें हटा देना है। सो इसको भी हम हटाते हैं। सो इस प्लांट की ये जो प्लास्टिक कैप है ये बहुत ज़्यादा टाइट है I think, और ये ठीक से नहीं हटी, लेकिन इसका जो ऊपर का जो सर्कुलर पार्ट था वो मैंने कट कर दिया और बीच में से भी इसकी जाली को काट दिया है। अब हम इसमें सॉइल भर लेते हैं। तो ये प्लांट जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्लांट है और इसमें flowers जैसे कि 3 कलर के आते हैं। स्टार्टिंग में जब इसका फ्लावर खिलता है तो वो वाइट कलर का होता है, फिर ये लाइट पिंक होना स्टार्ट हो जाता है and then after some time ये डार्क पिंक हो जाता है और उसके बाद ये झड़ जाता है। गुच्छों में इसमें फ्लावर आते हैं और काफ़ी सुंदर फ्लावर आते हैं। इसमें पूरा का पूरा जो प्लांट है ये फूलों से भर जाता है। सो इस प्लांट को हमें ज़रूर लगाना चाहिए। इसे एक शुभ पौधा भी माना जाता है, कहते हैं कि इससे घर में बरकत आती है। और वैसे भी ये प्लांट काफ़ी खुशबूदार फूलों से लदा रहता है, सजा रहता है और एक तरीके से आप इसे अपने घर के एंट्रेंस पे लगा सकते हैं या फिर कोई एक ऐसी दीवार है जिसके ऊपर आप इसे बेल की तरह से चढ़ाएं तो उस तरीके से भी आप इस प्लांट को इस्तेमाल कर सकते हैं। सो अभी हमारा प्लांट लग कर एकदम तैयार हो गया है और ये देखिए इसकी पत्तियां कितनी ज़्यादा प्यारी हैं, नई पत्तियां आई हुई हैं इसमें। और इस तरीके के जो है इंसेक्ट वगैरह इसमें लग जाते हैं। बाकी इंसेक्ट अटैक होता है इस प्लांट में, लेकिन उसके लिए हम नीम ऑयल का स्प्रे यूज़ कर सकते हैं या फिर और मार्केट में कुछ स्प्रे आते हैं वो भी हम इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये प्लांट जो है काफ़ी लंबे समय तक जो है कई सालों तक आपके साथ रह सकता है। अगर आपके पास स्पेस है, यानी कि अगर आपके पास ज़मीन है, कच्ची जगह है, तो आप इस प्लांट को ज़मीन में लगाइए। अगर आपके पास कच्ची जगह नहीं है तो आप इस प्लांट को गमले में लगा सकते हैं। गमले में आपको मैंने बता दिया है साइज़ की, कम से कम 12 इंच का पोट आप स्टार्टिंग में लीजिए। इससे क्या होता है कि आपको बार बार रिपोर्टिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
ये जो प्लांट है ये सनलाइट को पसंद करता है और उसी के अकॉर्डिंग इसको रोज़ाना पानी की भी ज़रूरत होती है। fertiliser इसके लिए cow dung compost best होता है। मल्चिंग के लिए आप इसमें जो है मिट्टी के ऊपर सूखे पत्ते ला करके रख सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छे होते हैं। इससे जो है प्लांट में नमी भी बनी रहती है और प्लांट हेल्थी भी रहता है। सो इस तरीके की चीज़ें भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं इस पौधे के लिए। फ्लोरिंग इसमें पूरे साल होती है और जो डोरमेंसी का इसका टाइम होता है वो होता है सर्दी का मौसम, यानी कि दिसंबर जनवरी 2 महीने के लिए प्लांट डोरमेंसी में चला जाता है। फरवरी में इसमें वापस से नई पत्तियाँ आनी स्टार्ट हो जाती हैं और ये बेल की तरह भी बनता है और साथ ही साथ इसका कुछ जगह पे काट पीट के इसको ट्री की शेप भी दी जाती है। सो ओवरऑल ये बहुत ही अच्छा प्लांट है, आप इसे ज़रूर अपने garden में ऐड कीजिए या फिर अपने एंट्रेंस पे लगाइए, घर के दरवाजे पे लगाइए। इसकी काफ़ी लंबी बेल जाती है और काफ़ी ज़्यादा सुंदर सुंदर फूल भी आते हैं। इसे झुमका बेल भी कहा जाता है कई जगहों पर। सो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई और क्वेश्चन है तो वो भी आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, stay happy and healthy. Thank you.